Welcome to recipe of the week. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गेहूँ के आटे से बने भटूरे। छोले के साथ हम भटूरे तो बनाते ही हैं, लेकिन वो हम मैदे से बनाते हैं तो कई बार हम भटूरे खाने को अवॉइड करते हैं। तो आज मैं आपके साथ गेहूँ के आटे से बने हुए भटूरे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो हेल्दी भी है और हम छोले के साथ इसका आनंद भी ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया भटूरे बने हैं। तो सबसे पहले हम बनाने के लिए सामग्री देख लेते हैं। तो ये मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, जो नॉर्मली हम रोटी में लेते हैं वही आटा है। वन फोर्थ कप मैंने सूजी ली है और वन फोर्थ कप दही लेना है। सारी चीज़ें हमें नाप के ही लेनी है। एक टीस्पून मैंने चीनी ली है, आधी टीस्पून मैंने नमक लिया है और वन फोर्थ टीस्पून मैंने बेकिंग सोडा लिया है। बेकिंग सोडा हमें ज़्यादा नहीं लेना है। तलने के लिए तेल चाहिए और ये मैंने एक कप गुनगुना पानी लिया है। पानी को हमें थोड़ा गुनगुना करके लेना है, ज़्यादा गर्म भी नहीं लेना। तो अभी हम गेहूँ के आटे के बीच इस तरह से जगह कर लेंगे। इसमें हम ये दही डाल देंगे। सारी चीज़ें हमें बीच में ही डालनी है। सूजी के अलावा चीनी डाल देंगे, नमक डाल देंगे और बेकिंग सोडा डाल देंगे। और अभी हम सूजी को इस तरह से साइड में डालेंगे। और अभी जो बीच में मैंने सारी चीज़ें डाली है वो हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और अभी हम आटा में ये सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। बिना यीस्ट के भी ये भटूरे बहुत ही टेस्टी बनते हैं और गेहूँ का आटा है तो हम बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। और हम अगर मैदा ना खाना चाहते हो तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। तो अभी मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से आटा गूंद लेती हूँ। हमें गुनगुना ही पानी लेना है, जिससे आटे में फर्मेंटेशन अच्छे से आएगा। तो हमें इसका पराठे जैसा डो तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इस तरह से आटा तैयार कर लेती हूँ। आप एक बार ये भटूरे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छे बने थे और बिना यीस्ट के बनाए हैं। तो इस तरह से मैंने आटा तैयार कर लिया है। अभी हमने इसमें ज़रा सा भी तेल नहीं डाला है। इस तरह से हमें पराठे जैसा सॉफ्ट आटा तैयार करना है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा तेल लेंगे, एक टीस्पून जितना, और तेल डालने के बाद हम पाँच से छः मिनट अच्छे से मसल के आटे को अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो इस तरह से मैं तेल ले लेती हूँ और अच्छे से आटे को मसल लेती हूँ। इसी तरह से हमें अच्छे से मसलना है। एक टीस्पून जितना ही मैंने तेल लिया है।
मसलने के बाद ये अच्छे से चिकना हो चुका है, आप देख सकते हो। पाँच से छः मिनट हमें अच्छे से मसलना है। तो ये हमारा आटा तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसे ढक के फर्मेंटेशन के लिए ढाई घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो मैं ढक के इसे गरम जगह पे ढाई घंटे के लिए छोड़ देती हूँ, जिससे इसमें अच्छे से फर्मेंटेशन आ जाएगा। तो ये ढाई घंटे के बाद हम चेक कर लेंगे तो आटा फूल चुका है और अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अभी हम इसे थोड़ा सा ही मसल लेंगे। इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे, गेहूँ का सूखा आटा लिया है मैंने, और अच्छे से हमें इसमें जो एयर है वो निकाल देनी है और आधी मिनट तक ही मैं इसे अच्छे से मसल लेती हूँ। इस तरह से पंच करते हुए हमें सारी एयर निकाल देनी है। तो ये आटा अच्छे से आधी से एक मिनट तक मैंने मसल लिया है। अभी हम इसकी लोई बना लेंगे। तो भटूरे थोड़े बड़े ही होते हैं तो आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े भटूरे बना सकते हो। तो मैं इस तरह से अभी लोई बना लेती हूँ। मैं मीडियम साइज़ के ही भटूरे बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से मैं लोई बना के तैयार कर लूँगी, जिससे हम फटाफट से भटूरे बना सके। तो इस तरह से मैंने सारी लोई बना ली है। कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है और ये मैंने गेहूँ का सूखा आटा लिया है। तो सूखा आटे में इस तरह से हम लोई को लपेट लेंगे और इस तरह से हम भटूरे बेल लेंगे। भटूरे तलने के लिए हमें तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो मैंने तेल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया है। तो इस तरह से मैं पहले दो भटूरे आपको बेल के दिखा देती हूँ और बाद में मैं तल लूँगी। और आप ये गर्मा गर्म सर्व कर सकते हो तो एक साथ बेल के बाद में भी तल सकते हो और एक एक करके भी इस तरह से बेल के साथ में ही तल सकते हो। तो मैं आपको दूसरा bhatura भी बेल के दिखा देती हूँ। तो ये दूसरा bhatura भी मैंने बेल दिया है। बहुत पतला हमें नहीं रखना है। तो इस तरह से मैंने दो भटूरे बेल दिए हैं। तो अभी हम तल लेंगे। तो कढ़ाई में तेल मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, बाद में हम भटूरे डालेंगे। तो मैं एक बार चेक कर लेती हूँ ते, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और अभी हम भटूरे तल लेंगे। गर्मा गर्म भटूरे छोले के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से थोड़ा सा हमें प्रेस करना है।
तो आप देख सकते हो कितने फूले फूले भटूरे बने हैं। अभी मैं गैस की फ्लेम मीडियम कर देती हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं गैस की फ्लेम अभी मीडियम कर देती हूँ। अच्छे से हमें क्रिस्पी करने हैं। आप देख सकते हो कितने फूले फूले भटूरे बने हैं और टेस्ट में तो बहुत ही लाजवाब बने हैं। तो आप ये recipe एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार दूसरी तरफ भी मैं पलटा के अच्छे से सेक लेती हूँ। दोनों तरफ से हमें अच्छे से सेक लेना है। तो इस तरह से मैंने थोड़ा डार्क किया है। तो ये bhatura अच्छे से तल चुका है तो मैं इसे निकाल देती हूँ। एकदम बढ़िया bhatura बना है। दूसरा भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसी तरह से मैं सारे भटूरे तैयार कर लूँगी और छोलों के साथ सर्व करूँगी। तो आप देख सकते हो कितने फूले फूले भटूरे बने हैं। आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से दूसरी तरफ भी मैं अच्छे से सेक लूँगी। तो ये दूसरा bhatura भी रेडी हो चुका है, मैं निकाल देती हूँ। इस तरह से दोनों तरफ से हमें अच्छे से फ्राई करना है। बहुत ही बढ़िया कलर आया है और बहुत ही अच्छा बना है। तो इसे मैं गर्मा गर्म छोलों के साथ सर्व करती हूँ। तो ये गेहूं के आटे के बने भटूरे छोलों के साथ मैंने सर्व कर लिया है। तो आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।